हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को आपके अपने YouTube channel A one study area पर बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग माध्य माध्यिका बहुलक के कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो आपके एग्जाम में बार बार पूछा जाता है और ये सभी क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव होंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहें। अगर चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा जिससे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं राकेश कुमार आप सभी को आपके अपने YouTube channel A one study area पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो जैसा कि देख रहे हैं क्लास 10th का मैथ है, ठीक है, और इसमें जो है माध्य माध्यिका और बहुलक के जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं जो परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं इस टाइप के क्वेश्चन, वही क्वेश्चन हम इसमें करेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है three four seven two seven six seven nine का बहुलक होगा। सबसे पहले ये समझ लीजिए कि बहुलक होता क्या है, ठीक है। बहुलक होता क्या है, ये जो आपका चर मान दिया हुआ है इसमें जो सबसे अधिक बार आया होगा, जिसकी बारंबारता सबसे अधिक बार होगी, वही होगा बहुलक, ठीक है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि कौन सबसे ज़्यादा है। तो यहाँ पे सेवन, जैसा कि आप देख रहे हैं, सेवन की संख्या जो है ज़्यादा है, ज़्यादा बार सेवन आया है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो बहुलक होगा वो क्या होगा, सेवन होगा। बस आपको माइंड में इतना याद रखना है कि जो सबसे अधिक बार आए, जिसकी बारंबारता सबसे अधिक हो, वही हो जाएगा बहुलक, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, किसी बारंबारता का बहुलक होता है, किसी बारंबारता का बहुलक होता है, ठीक है। तो हम ये क्वेश्चन है कि किसी बारंबारता, ठीक है, यहाँ पे ता जोड़ लीजिएगा, किसी बारंबारता का बहुलक होता है, कम से कम बारंबारता मान, मध्यम मान या अधिकतम बारंबारता मान, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जैसा कि पहले ही आपको हम बता चुके हैं कि जो सबसे अधिक बारंबारता वाला होगा वही बहुलक कहलाएगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अधिकतम बारंबारता मान वो क्या कहलाएगा, बहुलक कहलाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री है आपके पास, Five three seven six four two one की माध्यिका है। ठीक है, तो अब माध्यिका हम कैसे ज्ञात करेंगे वो ध्यान रखेंगे। ठीक है, तो देखिए इसमें हम करेंगे क्या कि सभी को जोड़ेंगे, सभी को क्या करेंगे, जोड़ेंगे और जितनी संख्या है उतना से भाग कर देंगे। जैसे five plus three plus seven plus six plus four plus two plus one और बटा, ठीक है, बटा कितना है तो one two three four five six seven, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सेवन। चलिए अब इसको जोड़ लेते हैं, तो जोड़ेंगे तब फाइव और थ्री हो गया एट, एट और सेवन के जोड़ेंगे तो फिफ्टीन, फिफ्टीन और सिक्स को ऐड करेंगे तो ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में फोर जोड़ेंगे तो ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में टू जोड़ेंगे ट्वेंटी सेवन और ट्वेंटी सेवन में वन ऐड करेंगे तो twenty eight, twenty eight upon कितना सेवन। ठीक है, तो ये फोर टाइम्स चला जाएगा यानी कि सात चौक अट्ठाईस। ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। यानी माध्यिका का मतलब हुआ आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या। ठीक है, आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए next question, question number four, प्रथम पांच पूर्ण संख्याओं का माध्य कौन होगा? प्रथम पांच पूर्ण संख्याओं का माध्य कौन होगा? आप वीडियो को रोक कर भी बना सकते हैं। चलिए तो देखते हैं, यहाँ पे कहा गया है पूर्ण संख्या, कौन सी संख्या? पूर्ण संख्या। तो पूर्ण संख्या जो है वो जीरो से स्टार्ट होता है, जीरो वन टू थ्री फोर, ये आपका क्या हो गया, पूर्ण संख्या हो गया। तो हमसे पूछा गया है पाँच का, कितना का, पाँच का माध्य क्या होगा। ठीक है, तो बस सेम यानी आंकड़ों का योग और बटा आंकड़ों की संख्या, तो zero plus one plus two plus three plus four, ये हो गया। अब इसको जोड़ेंगे, ये टोटल कितना है, तो ये हो गया one two three four five, five है तो यहाँ क्या कर देंगे, डिवाइड में फाइव कर देंगे। चलिए आप सबको जोड़ लेते हैं, तो जोड़ेंगे तो कितना होगा, ये थ्री और थ्री थ्री ही हो गया सिक्स, सिक्स और फोर हो गया टेन, यानी कि टेन अपॉन हो गया फाइव, तो ये हमारा कितना हो गया, टू हो गया। तो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number five. Question number five है प्रथम तीन लगातार प्राकृत संख्याओं का माध्य। बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन सब है ये, सभी क्वेश्चन जो है आपके प्रीवियस पेपर में पूछा गया है, ठीक है। इसी टाइप के क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। प्रथम तीन लगातार प्राकृत संख्याओं का माध्य क्या होगा? तो प्राकृत संख्या किसको कहते हैं? गिनती की संख्याओं को प्राकृत संख्या कहते हैं। तो one plus two plus three और अपॉन कितना? थ्री। क्यों? क्योंकि हमको कहा गया है तीन लगातार, ठीक है, लगातार में आएगा वन टू थ्री, ये कंटिन्यू है, लगातार है। और इसका हमको ज्ञात करना है क्या? माध्य। चलिए ऐड कर देते हैं, तो तीन तीन हो गया सिक्स और अपॉन थ्री, तो ये कितना हो जाएगा? टू हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संचय बारंबारता वक्र कहलाती है, तोरण, आयत चित्र, दंडालेख या बारंबारता बहुभुज, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर है संचय बारंबारता का जो वक्र है वो कहलाता है तोरण, ठीक है, याद रखेंगे तोरण कहलाता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके साथ। क्वेश्चन है कि तेरह और उन्नीस का, उन्नीस के बीच का समांतर माध्य है, तेरह और उन्नीस के बीच का समांतर माध्य है। तो चलिए इसको कैसे ज्ञात करेंगे, तो दोनों संख्या को जोड़ देंगे और जितनी संख्या है उतना से भाग दे देंगे। तेरह प्लस उन्नीस समांतर माध्य निकालते हैं, जो संख्या होता है उसको ऐड कर देते हैं और जितनी संख्या होती है उतना से डिवाइड कर देते हैं, और बट्टा में क्या हो गया, टू हो गया, ठीक है। अब इसको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा कितना, थर्टी टू अपॉन टू, ठीक है। ये हो गया बारह, बारह का दो हासिल एक, एक का एक दो या एक तीन, तो ये हो गया आपका कितना, सिक्सटीन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास क्वेश्चन नंबर एट। कहा गया है कि यदि थ्री फोर फाइव सेवेंटीन तथा एक्स का माध्य सेवन है तो एक्स का मान होगा, ठीक है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, हमको माध्य ज्ञात करना है। तो माध्य दिया हुआ है सेवन, ठीक है, माध्य क्या दिया हुआ है, सेवन दिया हुआ है। तो माध्य का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, आंकड़ों का योग बटा आंकड़ों की संख्या। माध्य बराबर होता है आंकड़ों का योग और बटा में आंकड़ों की संख्या, आंकड़ों की संख्या, ठीक है। तो लिख लीजिए आंकड़ा जो हमारा दिया हुआ है, माध्य है सेवन तो सेवन लिख देते हैं, दिया हुआ है three plus four plus five plus seventeen और प्लस एक्स और बटा में कितना है, one one two three four five, तो यहाँ पे कर देंगे फाइव, ठीक है। अब देखिए ये आपका सेवन जो है वो बराबर बराबर में है क्या, सेवन, यहाँ से इसको हटा देते हैं, ये सेवन क्या है, बराबर में है, चलिए तो ये हो गया आपका, क्या हो गया, सेवन बराबर। अब इससे गुना कर लेंगे तो पैंतीस हो जाएगा, कितना होगा, पैंतीस होगा, थर्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। और इसको जोड़िए तो ये होगा सात, सात पाँच बारह, बारह और यहाँ पे जोड़ लीजिए कितना, सात, ये सत्रह, तो बारह सत्रह आपका हो जाएगा कितना, उनतीस, बारह और सत्रह कितना हो जाएगा, उनतीस हो जाएगा, प्लस एक्स, प्लस एक्स ध्यान रखेंगे, तो ये हो गया आपका उनतीस प्लस एक्स बराबर थर्टी फाइव, तो एक्स का वैल्यू यहाँ से हो जाएगा thirty five minus twenty nine, ठीक है। तो ये आंसर आ गया आपका सिक्स, ठीक है, कितना आ गया सिक्स, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम तरह का क्वेश्चन है, ठीक है। आपको प्रैक्टिस के लिए हम सेम क्वेश्चन दो ऐड कर लिए हैं, जिससे आपको प्रैक्टिस हो जाए, आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आए। चलिए इसी को इसी तरह करेंगे, one plus four plus x plus five और बटा one plus four plus x plus five और बटा में क्या हो जाएगा, और उसके बाद प्लस ट्वेल्व, ट्वेल्व बटा में क्या फाइव और माध्य दिया हुआ है कितना सेवन। फिर इसको गुना कर लीजिए तो ये हो गया थर्टी फाइव, थर्टी फाइव बराबर इसको जोड़िए फाइव और फाइव टेन, टेन और ट्वेल्व कितना हो जाएगा, टेन और ट्वेल्व हो गया ट्वेंटी टू, तो ट्वेंटी टू और प्लस में कितना एक्स, याद रखेंगे ट्वेंटी टू और प्लस में एक्स, ये, ये पॉइंट, ठीक है, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू प्लस में एक्स और इसको इक्वल्स टू कितना है पैंतीस, एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ये प्लस में है इस तरफ जाएगा तो माइनस में, thirty five minus twenty two, तो एक्स बराबर कितना हो गया, ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा वन, थर्टीन, क्या हो जाएगा थर्टीन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, आंकड़ों eight six twelve four thirteen twenty seven two three three ten में परिसर क्या होगा। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम इसी टाइप के क्वेश्चन आपके पेपर में बनते हैं। तो चलिए इसको हम कैसे बनाएंगे, तो परिसर बराबर होता है, परिसर याद रखेंगे, परिसर बराबर होता है जो सबसे उच्चतम मान होता है, यानी कि उच्चतम मान, उच्चतम मान परिसर बराबर हो जाएगा उच्चतम मान, ठीक है, उच्च, उच्चतम में से निम्नतम को घटा देंगे, निम्नतम यानी सबसे बड़ा में से सबसे छोटा को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, परिसर बराबर, ठीक है, परिसर ये, ठीक है। तो चलिए सबसे बड़ा जो है इसमें वो कौन है, ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी और माइनस सबसे छोटा है टू, तो टू, तो कितना हो गया, एटीन हो गया, क्या हो गया, एटीन। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। आशा करते हैं सभी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। आप एक बार वीडियो को रोक करके खुद से बनाएंगे, पॉज करके खुद से बनाएंगे, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आएगा। और इसी टाइप के क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि इसी टाइप के क्वेश्चन, ये सभी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है और इसी टाइप के क्वेश्चन जो है आपके पेपर में बनते हैं, पेपर में मिलेंगे देखने को, ठीक है। तो यहाँ से आप जो है अच्छे से समझे होंगे आशा करते हैं। और चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।